उधर कॉंग्रिस के वलिष निता मोतिलाल वूरा का 93 साल के उम्र में निधन हो गया है खबराई है खराब सिहत की वयसे मोतिलाल वूरा को कल रात एसकोट हॉस्पिटल में भड़ती कराये गया था कली उनका जर्म दिन बे था लंबे समित तक कॉंग्रिस को साधक्ष रहे मोतिलाल वूरा मत्य पदेश के मुक्ष्वंत्री और उत्रप्देश के राजपाल भी रह चुक है मोतिलाल वूरा को गादी परिवार का बेहत करी भी माना जाता है साल 2018 में बढ़ती उम्र का हवाला देती वी रहूल गादी ने मोतिलाल वूरा को को साधक के पद से अटा दिया था और जिम्धारी उनसे ले ली थी वापस एहमद पटेल को जिम्मेदारी दी गई थी लेकिन साल 2018 तक लागातार वो पार्टी के को साधक बने रहती एहमद पटेल का भी पिछले दिनों निदन हो गया था कॉंग्रेस के लिए ये किसी बड़े जटके से कम नहीं कि एक के बाद एक लागातार जिम्के बड़े नेता है वो उनका साथ चोड़कर जा रहे हैं एहमद पटेल का जाना बहुत बुरा वक्त था कॉंग्रेस के लिए और अब एक सबसे पुराने दिगज कॉंग्रेसी मुतिलाल वोरा भी कॉंग्रेसीयों का साथ चोड़कर जा चुके है कॉंग्रिस के वलिष नेता मुतिलाल वुरा का निधन हुआ और यह पूनियक शती के तौर पर इसे माना जा रहा है क्योंकि बहुत पुराने नेता मध्यपदेश के दो-दो बार मुख्योंदी रह चुके है उत्य प्रदेश के राजपाल रह चुके मुधिलाल वोरा 93 साल की उम्रे में उनका निधन हुआ है लंबे समय तक उन्हें पार्टी की सेवा की है और यहीं वज़ाए कि उनकी सेवा की वयसे उन्हें जौला खमान है सुन्या गांधी उनका बेहत करी माना जाता गांधी परिवार के साथ वो लंबे समय तक अपने इमांदार और मेहनती युभार की वयसे बने रहते साथ वो लगातार पार्टी को मजबूत बरा रखने के लोंने काफी काम किया लेकिन जब उम्र बंडे लगे तो उन्हें पार्टी में कुश अधक्ष का पद्दे विया गया था और उसे भी उन्होंने बखुभी निभाया और करीब करीब 17-18 साल तक वो पार्टी के लगातार पार्टी के गवाई कर रहे थे लेकिन प्रभार के तौर पर और यह ये दिखाता है कि कहीं न कहीं मोटिलाल वुरा की हैसे पार्टी के अंदर क्या थी कि जब रााल गांधी ने मना कर दिया कि वो पार्टी के नहीं संभानेगी सुन्या गांधी मना कर चुकी थी उसक welcomed अज़ दुनिया छोड़कर जा चुका है लंबस वक्त तर पार्टी के सिवा करने के बाद अभी भवान के पार जा चुका है ये शक्स मोतिलालवुरा इनका निधन हुआ है और इसके निधन के बाद से पुरे पार्टी में गम का महौल है क्योंकि सारे कारकरता ने था कहीं न देता शायद अगरना मिले लेकिन मुटिलाल बूरा हमेशा और इस अस्वास्मंदी बन्ना गुपता हमाँ साथ जूड़ चूकिया बन्ना गुपता जी एक बहुत बड़ी च्ठती कॉंग्रेस के लिए 93 साल का सफर इन्होंने तैय किया और बहुत लंबे समय तक पार्टी कि सेवा की किस तरीके से श्रताजली देना चाहेंगे आप मुटिलाल बूरा जी के निधन पर कि मैं बहुत मरमाहत हूँ हमारे मुटिलाल बूरा जी एक ऐसे युद्धा थे जिनोंने अंतीम सांस तक कॉंग्रेस के लिए जिया कॉंग्रेस के लिए अपने अंतीम सांस तक भी है और उनके जीवन का एकी उदेश था राष्टियता और कॉंग्रेस कैसे कैसे जन जन तक पहुँचे ऐसे माहन बुरूती के जाने से हम बहुत मरमाहत हैं हम उनकी आत्मा की सांथी की प्रात्ना करते हैं परंपिता पर्जिश्टों से प्रफना करते हैं कि वह अपने नए जिवन में जिस तरीके से उन्होंने उम्र के अंतीम पड़ा है वो हम लोगों के लिए प्रेजना है और वो जहां भी नए जीवन में जाएं उसी तरीके से पुनाश चमकते रहें मैं उनको सफफ़त नमन करता हूँ पडाम करता हूँ और उनकी आत्मा की सांतीजी सामना करता हूँ बड़कुता जी उनसे जुड़ा कोई सेस्मेंट जिसमें आप महसूस कर पाई कि किस तरह से आप उनसे जुड़ा खुद को महसूस करते थे क्योंकि बहुत भी आम लोगों के साथ वो करेक्ट हो जाते थे कोई बड़े नेता ना मिले अगपर लेकिन यह मिलते थे जबी भी हम लोग जाते थे जाके उनके चेंबर में कोई रोक टूप नहीं थी जी चेंबर में जाने में कोई रोक टूप नहीं थी और हम लोग जाते थे अपने मन की कोई भी वेदना पीड़ा या कोई भी मन की बात होती थी हम लोग उनको सहर कह सकते थे और उस्विकार करते थे और पूरी गंभिर्ता पुर्वक वो हर इस जिंडु पर गंभिर्ता पुर्वक पात करते थे और मैं समझता हूँ कि भूरा जी का जरूर जीवन 93 वर्ष का होगा लेकिन वो प्रती दिन 23 वर्ष के ज़वान की तरह काम करते थे एसा वेकित तो ऐसा जीवन जीने की सलीचा अतना जोद खरोज और ना थकने वाला इंसान वो रहे जिनके जीवन में थकान नाम की चीजिने इसी और मेरे पास सब्दों का भाव है कि मैंकिन सब्दों से ऐसी जिकत परिश्टिती में ऐसी जेदना पूर्ण परिश्टिती में इसे भारे में सहों में समझ मनी आ रहा है जी पिल्कुल आप हमारे साथ जुड़े एसस्समेंट को अपने साजा किया शधान ले थी बना गुता जीत हैं हमारे साथ अबी और इन्होंने निधन पर शोक रक्त किया है मोतिलाल वूरा का निधन हो गया 93 साल के उमर में और इसके बाद से लगातार तमाम कॉंग्रिस के नेताओं की तरफ से और बाकी राजनिती के तरफ से भी लागातार सम्विदनाय प्रकट की जा रही है शोक प्रकट किया जा रहा है क्योंकि मोतिलाल वूरा अपना आप में एक राजनिती की पार्टशाला रहे है भले ही वो कॉंग्रेस से रहे हो लेकिन कहीं न कि राजनिती की पार्टशाला उन्हें कहा जा सकता है क्योंकि जिस तरीके से उनका सफर रहा राजनिती का और उम्र के आखरी पढ़ाओ तक यहां तक कि आखरी दिन तक भी वो कहीं न कहीं कॉंग्रेस से ही उनका नाता बना र और लागातार पार्टी ने उन पर भरूसा के और यही वज़ाई कि कोशा धक जैसे बहत्पूर्ण पर वो लागातार बने रहे हाना कि यह बटते उम्र की वज़ेसे था अगर उम्र साथ दे रहा होता तो उन्हें बहुत सारे जिम्मेदार्यां दी जा सकती थी क्योंकि उन् मुख्यमंत्री बने रहने का हूँ या उत्रप्रदेश का राजपाल बने का हूँ बहुत बड़ा सफर उन्होंने तेह किया राजनीते जगत में और फिलाल रुखते हैं आप छोटे से ब्रेक के लिए जल्द हाजुरों के कुछ और हैं खबरों के साथ 11 सच है तो